सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास आईफोन है और आपके आईफोन की जो टच है वो काम नहीं कर रही है, आप टच करने का ट्राई करते हैं तो आपकी टच काम नहीं कर रही है, मेरी टच जो है काम नहीं कर रही थी, इसका सॉल्यूशन क्या है आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे मैंने अपनी टच को ठीक किया है। तो यहाँ पर इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सिंपल सा प्रोसीजर है, उसको अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास है आईफोन 14 प्रो मैक्स। अगर आपके पास कोई भी ब्रांड, आप कोई भी मॉडल है आईफोन का, तो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो जैसे कि ये मेरा मोबाइल है, ये मेरी टच जो है अगर आ, काम नहीं कर रही है तो आपको सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना है। सबसे पहले आपको करना क्या है, मोबाइल को फोर्स रिस्टार्ट करना है। वो कैसे करना है, यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप बटन देखने को मिल रहा है, वॉल्यूम ज़्यादा करने का, और यहाँ पर वॉल्यूम कम करने का, और यहाँ पर होता है आपका पावर बटन। तो आपको करना क्या है, जल्दी से वॉल्यूम अप बटन दबाना है, फिर उसके तुरंत बाद डाउन बटन दबाना है, फिर उसके बाद जो है आपको पावर बटन दबा के रखना है। मैं आपको दिखाता हूँ। वॉल्यूम अप बटन दबाया, डाउन बटन दबाया, अब पावर बटन को दबा के रखेंगे। पावर बटन को दबा के रखना है जब तक आपके सामने एप्पल का लोगो नहीं आ जाता है। तो यहाँ पर इसको दबा के रखता हूँ जब तक मेरे सामने एप्पल का लोगो नहीं आएगा। मेरा मोबाइल जो है बंद हो चुका है। अब एप्पल का लोगो आते ही मैं यहाँ पर अपने पावर बटन को छोड़ दूंगा। मैंने छोड़ दिया है, एप्पल का लोगो आ चुका है, मैंने अपने पावर बटन को छोड़ दिया है। अब जो ये मेरा मोबाइल है हार्ड रीसेट हो जाएगा, फोर्स रिस्टार्ट हो जाएगा, जिससे अगर मेरी जो टच की प्रॉब्लम थी, मेरा जो मोबाइल वर्क नहीं कर रहा था, टच वर्क नहीं कर रही थी आईफोन की, तो वर्क करने लग जाएगी। सिर्फ आपको यही काम करना होगा। देख सकते हैं, आपको सिर्फ ये काम करना और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व। सिर्फ इतना सा ही काम आपको करना होगा। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.